Hello student, welcome to friendspreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। मेरा नाम है कृष्णा। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Class 4 की Hindi की किताब रिमझिम से पाठ पढ़क्‍कू की सूझ। तो चलो शुरू कर लेते हैं। चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो ये मेरे चैनल है जिसे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो चलो फिर शुरू कर लेते हैं। तो जैसे इसका टाइटल है यानी शीर्षक है पढ़क्‍कू की सूझ, यानी एक ऐसा इंसान जो बहुत ज्यादा पढ़ता हो उसे हम पढ़क्कू बोलते हैं, और उसकी सूझ यानी उसकी समझ, यानी कि सबसे ज्यादा पढ़ने वाले इंसान के बारे में आज हम जानने वाले हैं कि वो बहुत ज्यादा पढ़ता था और उसकी सूझ यानी उसकी समझ यानी उसका ज्ञान कितना है उसको भी जानते हैं। ठीक है, चलो फिर पढ़ते हैं। एक पढ़क्कू बड़े तेज थे, तर्कशास्त्र पढ़ते थे, जहां ना कोई बात वहां भी नई बात गढ़ते थे। एक आदमी थे, जैसे कि आप ये फोटो देख सकते हो, और ये क्या करते थे, बहुत पढ़ते थे भाई, और बहुत पढ़ने की वजह से लोग इन्हें पढ़क्कू बोला करते थे। और पढ़ते क्या थे, तो इनका विषय था तर्कशास्त्र, यानी एक ऐसा सब्जेक्ट जिसके अंदर लॉजिक की बात हो, जिसके अंदर तर्क की बात हो, उस विषय को ये पढ़ा करते थे। ठीक है, और ज्यादा पढ़ने की वजह से लोग इन्हें पढ़क्कू बोलते थे। इनके बारे में एक खास बात थी कि जहां पे कोई बात होती भी नहीं थी वहां भी ये नई बात गढ़ते थे। गढ़ना यानी कि बनाना, यानी कि कोई बात जहां ना भी हो वहां भी नई बात ये बना दिया करते थे। एक रोज वे पड़े फिक्र में, समझ नहीं कुछ पाए, बैल घूमता है कोल्हू में कैसे बिना चलाए। भी एक दिन की बात है, रोज यानी कि दिन कह सकते हो कि भी एक दिन की बात है कि भी ये जो पढ़क्कू है एक फिक्र में पड़े हुए थे, यानी किसी बात को वो सोच रहे थे कि भी ऐसा क्या होता है, वैसा क्या होता है, ये क्यों होता है, वे क्यों होता है। तो इस तरह की बातें ये मन ही मन सोच रहे थे। और क्या सोच रहे थे, सोच रहे थे वे कि बैल घूमता है कोल्हू में कैसे बिना चलाए, यानी जो कोल्हू जो होता है उसके साथ जो बैल बंधा हुआ होता है वो किस तरह चलता है, जबकि उसे तो कोई चलाता भी नहीं, और फिर भी ये जो बैल है घूमता रहता है। तो अभी सभी बच्चों के दिमाग में एक बात आ रही होगी कि सर ये कोल्हू क्या होता है, पहले तो हमें इस कोल्हू का मतलब बताइए सर, तभी हम समझ पाएंगे कि कोल्हू में बैल कैसे घूमता है, कैसे बनता है। तो चलो मैं आपको एक फोटो दिखाता हूँ भाई, और इस फोटो से आप समझ पाओगे। देखो ये जो लकड़ी आपको दिखाई दे रही है और जिसके साथ ये बैल जो बंधा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, इसे तो कोल्हू कहते हैं, और क्योंकि ये बैल इसे चला रहा है तो इसे बोल देते हैं कोल्हू का बैल। और ये घूमता रहता है, घूमता रहता है, इस लकड़ी के चक्कर काटता रहता है, काटता रहता है, और जिससे खेतों में क्या होता है, पानी जाता रहता है। यानी पुराने जमाने में जब पानी की मोटर नहीं होती थी तब इस बैल का प्रयोग करके, इस कोल्हू का प्रयोग करके लोग खेतों के लिए पानी वगैरह भरा करते थे।
और इतना ही नहीं, इसका और भी कई जगह इस्तेमाल होता था। जैसे आजकल आप लोग देखते हो कि गन्ने का जो जूस पीते हैं हम लोग, उसमें क्या है, मोटर लगा होता है कि वो मोटर चलाता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि वो उसे हाथ से भी चलाता है, लेकिन पुराने टाइम पे क्या होता था, लोग जब गन्ने का जूस निकालना होता था तो ऐसा एक कोल्हू लगा लेते थे और उसके साथ एक बैल को बांध देते थे। अब ये जो बैल आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये जो बैल, ये क्या करती है, इसके चक्कर चक्कर काटती रहती है, घूमती रहती है, जिसकी वजह से ये जो मोटर है ये चलता रहता है और ये जो गन्ना है इसे पीसा जा सकता है और इससे रस निकाला जा सकता है। यानी कि पुराने टाइम पे जब बिजली नहीं हुआ करती थी तब ये कोल्हू का इस्तेमाल किया करता था, लोग करते थे इसमें बैल को बांध कर। तो यही है कोल्हू का बैल, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि भाई ये कोल्हू क्या है। तो ये जो आदमी है, यानी ये जो पढ़क्कू है, ये सोचता रहता था कि भी ये जो कोल्हू है इसके चारों तरफ क्यों घूमता है भाई, समझ में नहीं आती बात। तो ये बात वो बहुत ज्यादा सोच रहा था कि भी कोई इसे चला भी नहीं रहा, यानी इस कोल्हू को कोई बोल भी नहीं रहा घुमाने के लिए, फिर भी ये जो बैल है इसे घुमा रहा है, ऐसा क्यों? इस बात के बारे में दिमाग में सोचता रहा, सोचता रहा बैठ के कि आखिर ऐसा क्यों होता है। फिर, फिर क्या होता है, चलो पढ़ते हैं। कई दिनों तक रहे सोचते, मालिक बड़ा गजब है, सिखा बैल को रखा इसने कोई निश्चय कोई ढब है। अच्छा, कई दिनों तक, यानी एक दिन से ज्यादा, दो दिन से ज्यादा, यानी कि बहुत सारे दिन तो पढ़क्कू सोचता रहा कि भाई ये जो भाई ये जो बात है बड़ी गजब है मालिक। यानी कि जब किसी से हम बात करते हैं, बातों बातों में हम एक दूसरे को बोलते हैं कि मालिक ये बात तो बड़ी गजब है, यानी हो सकता है ये पढ़क्कू किसी के पास काम करता हो, ठीक है, और अपने मालिक से बोल रहा है कि भाई गजब है ये बात, बिल्कुल एक तरह से एक आश्चर्य वाली बात है कि भाई ये जो बैल है आखिर ये घूमता क्यों है। फिर कहता है इसको किसी ने, यानी ये जो बैल है इस बैल को किसी ने सिखा रखा है। क्या सिखा रखा है कि कोई ढब, कोई बात सिखा रखी है कि भाई तुम्हें इसके चारों तरफ घूमना है। किसी ने इस बैल को बोल रखा है या कुछ सिखा रखा है कि तुम इसको चारों तरफ घूमो, और किसने सिखाया, कैसे सिखाया, ये बात ये समझ ही नहीं पा रहा था। तो फिर ये जो जहां पे पढ़क्कू काम करता था वहां जाकर के अपने मालिक से पूछता है कि भाई ऐसा कैसे होता है। तो फिर अब आगे सुनो भाई क्या होता है। आखिर एक रोज मालिक से पूछा उसने ऐसे। फिर एक दिन की बात है, आखिर मतलब जब तक सोचते सोचते जब उसे बिल्कुल समझ में नहीं आया तो आखिरकार एक दिन वो अपने माल, रोज यानी कि दिन, ठीक है, यानी एक दिन वो अपने मालिक के पास जाता है और पूछ ही लेता है। क्या पूछता है, चलो पढ़ते हैं। अजी बिना देखे लेते तुम जान भेद यह कैसे, कि भी आप बिना जाने, बिना इस बैल को देखे, बिना कोल्हू को देखे कैसे जान लेते हो कि भी ये जो बैल है ये क्यों घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, कहीं रुक गया है, कैसे जान लेते हो कि भी जो आपने इस बैल को काम दे रखा है घूमने का, ये घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है, ये बात कैसे जान लेते हो? मालिक से वो आदमी यानी जो पढ़क्कू पूछता है अपने मालिक से। अब देखते हैं मालिक क्या बोलता है। तो कहता है, कोहलू का यह बैल तुम्हारा चलता या अड़ता है, रहता है, घूमता है, खड़ा हो या पागुर करता है। फिर कहता है ये जो तुम्हारा जो बैल है, जो कोल्हू के साथ बंधा हुआ है, ये तुम्हारा जो बैल है कभी कभी ये चलता है या फिर रुक जाता है कहीं, रुकना है यानी कि अड़ता है कहीं पे, या फिर घूमता रहता है, या फिर कहीं और कुछ और काम करता है, खड़ा होकर के परेशान करता है या कुछ और काम करता है। ये सारी बातें तुम्हें कैसे पता लगती है? यानी ये जो आदमी है पढ़क्कू, ये अपने मालिक के पास जाता है और मालिक से कोहलू के बारे में पूछता है कि बैल चक्कर काट रहा है नहीं काट रहा, या कहीं रुक गया है, या फिर कुछ और कर रहा है। ये सारी बात तुम्हें कैसे पता लगती है? जबकि अगर ध्यान से देखो भाई, अगर फोटो को ध्यान से देखो, इस वाले फोटो को, तो तुम्हें पता लगेगा इस जो ये जो कोहलू का बैल है इसे चलाने वाला तो कोई नहीं है, यहाँ पे तो सिर्फ बैल बंधा हुआ है कोहलू के साथ और ये बैल घूमता रहता है। तो मालिक से पूछता है कि तुम्हारा बैल काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, यानी घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, कैसे पता लगता है भाई, इसके बारे में बताओ। तो देखते हैं भाई जो मालिक है क्या जवाब देते हैं। तो मालिक ने यह कहा, क्या कहा पढ़ते हैं। मालिक ने यह कहा, अजी इसमें क्या बड़ी बात है, यानी इसमें कोई बड़ी बात है ही नहीं, नहीं देखते क्या गर्दन में घंटी एक पड़ी है। अच्छा ये कहता है ये जो बैल है क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता कि इस बैल के गले में यहाँ पे एक घंटी बांध रखी है, मैं कोई छोटी सी घंटी बांध रखी होगी भी। तो कहता है क्या तुम्हें नहीं पता इस बैल के गले में ये घंटी बांध रखी है मैं, क्या तुम्हें ये पता नहीं चलता? यहाँ पे जैसे ये रस्सी दिख रही है ना, इसके साथ साथ उस मालिक ने क्या कर रखा है, एक घंटी बांध रखी है। फिर कहता है कि तुम्हें एक घंटी दिखाई नहीं देती क्या, इससे पता लगता है। भी कैसे, अब अच्छे से जान लेते हैं। तो मालिक कहता है कि, कि भी इसके गले में हमने एक घंटी बांध रखी है, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता क्या? तो ये बात मालिक किससे बोलता है, पढ़क्कू से बोलता है। अब पढ़क्कू क्या जवाब देता है जरा सुनो। तो मालिक ने जैसे ये इसका, ये जो पढ़क्कू का, ये भी मालिक है, और ये कहता है कि भी कैसे पता लगता है, जैसे पूछा गया था इससे, तो ये कहता है कि भी उसके गले में हमने क्या बांध रखी है, एक घंटी बांध रखी है भाई, ठीक है। अब घंटी से क्या होता है जरा सुनो। जब तक यह बजती रहती है मैं ना फिक्र करता हूं, यानी जो बैल है, बैल जब चलती रहती है तो चलने से क्या होगा, जो घंटी बांध रखी है बच्चों, वो घंटी क्या भाई बजती रहेगी, ठीक है भाई। जब घंटी बज रही है तो मालिक को कोई फिक्र करने की, यानी कि किसी भी तरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कोई सोचने की जरूरत नहीं। यानी वो समझ जाता है ये जो बैल है घूम रहा है जिसकी वजह से घंटी बज रही है। और हाँ, जब तक बजती नहीं दौड़कर तनिक पूंछ धरता हूं, और जब घंटी नहीं बजती, यानी घंटी की आवाज नहीं आती, तो ये मालिक समझ जाता है कि बैल अब नहीं चल रहा है, बैल अब रुक गया है। और फिर ये तुरंत जाता है, तनिक थोड़ी तुरंत, मतलब तुरंत एक बार जा करके उसकी पूंछ को पकड़ के खींचने लग जाता है। किसकी? बैल की पूंछ को भाई। और जब बैल की पूंछ खींची जाती है तो बैल की एक तरह से उसकी पिटाई हो जाती है। और बैल समझ जाता है कि भाई अब मुझे दोबारा से चक्कर काटने पड़ेंगे इस कोल्हू के, नहीं तो मेरा जो मालिक है वो मुझे मारेगा। ठीक है, तो इस तरह से एक तरह से कह सकते हो एक व्यवस्था, एक अब मैनेजमेंट कर रखा है इसके मालिक ने, एक काम दे रखा है बैल को कि भाई इसके चक्कर काटो, जिसकी वजह से भी जो बाकी दूसरे काम है वो अपने आप हो जाएगा। हम्म, है ना कमाल की बात। यानी पढ़क्कू के दिमाग में जो सोच चल रही थी कि भी आखिर ये कोल्हू किसके साथ जो बैल घूमता कैसे है, तो भाई वो उसकी पिटाई करता है तो घूम जाता है। और जब वो घंटी बजती रहती है तो मालिक समझ जाता है कि भी ये जो बैल है घूम रहा है। और जब घंटी बजना बंद हो जाती है तब वो समझ जाता है कि भी नहीं नहीं ये तो बैल कहीं रुक गया है। और फिर जाके दोबारा उसकी पूंछ खींच लेता है और जिससे पता लगता है कि भाई ये काम नहीं कर रहा है, चलो फिर से काम करा लेते हैं। तो ये एक तरीका है जो मालिक अपनाता है। अब इस बीच पक, ये पढ़क्कू क्या बोल रहे हैं वो जानते हैं। कहा पढ़क्कू ने सुनकर, अब ये सारी बात सुनकर पढ़क्कू जो है वो कहता है मालिक को, तुम रहे सदा के कोरे। क्या बोलते हैं कि तुम अपने मालिक को कहते हैं कि तुम सदा रहे कोरे। कोरे का मतलब है बिल्कुल खाली, यानी कि तुम्हारे अंदर कोई दिमाग ही नहीं है, कुछ ज्ञान ही नहीं है, सिर्फ खाली कोरे। कोरे का मतलब क्या होता है? खाली, यानी जो तुम्हारा जो दिमाग है वो कैसा है? बिल्कुल खाली है, यानी तुम्हारे अंदर अकल है ही नहीं, ये बात कहता है। बेवकूफ मतिंग की बातें समझ सकोगे थोड़े। और फिर कहता है ये जो बैल है, ये जो ये जो इसकी बातें हैं, ये जो बातें, इस पागल की जो बातें तुम समझ थोड़ी पाओगे, ऐसा कहता है। अच्छा, फिर आगे क्या होता है वो भी जान लेते हैं। अगर किसी दिन, जो पढ़क्कू कहता है कि भाई तुम तो कोरे हो, तुम तो क्या हो, बेवकूफ बेवकूफ हो, तुम्हें नहीं पता। अगर किसी दिन बैल तुम्हारा सोच समझ अड़ जाए, यानी कभी अगर ऐसा हो जाए, ये जो बैल जो बेवकूफ जिसे तुमने समझ रखा है, मूर्ख तुमने समझ रखा है, किसी दिन इसके सोच में यानी इसके दिमाग में ये बात आ जाए, अड़ जाए यानी बात आ जाए, नहीं चले, और उस दिन वो चले नहीं, बस खड़ा खड़ा गर्दन को हिलाए। यानी अभी जैसे आप ये फोटो देख रहे हो, इस फोटो में क्या है, इसके गले में अगर एक घंटी बांध दी जाती है तो ये इसके चक्कर काटता है, जिससे हमें पता लगता है कि घंटी बज रही है, तो इसका मतलब बैल चक्कर काट रहा है। लेकिन अगर इस बैल के अंदर क्या आ जाए, दिमाग आ जाए, ज्ञान आ जाए, और उसे ये बात समझ में आ जाए कि मेरा मालिक तो मुझे बस परेशान करता है, और फिर ये क्या करे, बिना कुछ करे, यानी एक जगह खड़ा होकर सिर्फ गर्दन हिलाता रहे, तो जब गर्दन हिलाएगा तो घंटी तो बजती रहेगी, और जब घंटी बजती रहेगी तो ये जो मालिक है वो क्या होगा, बेवकूफ बनता रहेगा, उसे पता नहीं चलेगा। उसे क्या लगेगा कि बैल तो भी चक्कर काट रही है, इस वजह से घंटी बज रही है, तो वो बैल की पिटाई करने के लिए, उसकी पूंछ खींचने के लिए जाएगा नहीं, और जो बैल है इसको बेवकूफ बनाता रहेगा। ऐसा पढ़क्कू बोलता है कि अगर किसी दिन बैल तुम्हारा सोच समझ अड़ जाए, नहीं चले और आगे चले ना, बस खड़ा खड़ा गर्दन खूब हिलाए। और क्या करें, एक जगह खड़ा होकर के सिर्फ गर्दन हिलाए। और जब गर्दन खूब हिलाएगा, खूब का मतलब है बार बार हिलाएगा, ज्यादा हिलाएगा, तो मालिक को क्या लगेगा भी हाँ हमारा बैल तो काम कर रहा है, चक्कर काट रहा है। लेकिन असलियत तो बात यह है कि वो चक्कर नहीं काट रहा, वो क्या कर रहा है, मालिक को बेवकूफ बना रहा है कि मैं काम कर रहा हूं, जबकि काम तो नहीं कर रहा है। ये सारी बात पढ़क्कू अपने मालिक से बोलता है। अब मालिक भी कुछ ना कुछ जवाब देगा भाई, क्या जवाब देता है सुनो जरा सा आगे। घंटी टुनटुन खूब बजेगी, तुम ना पास आओगे, मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पास पाओगे। तो ये जो पढ़क्कू है वो कहता है कि जिस तरह से ये जो एक तरह से मोटर है, ठीक है, इसका अलग अलग इस, इसका जो ये जो एक तरह से पुराने जमाने में बिना बिजली के चलने वाला जो एक तरह से मोटर कह सकते हो, कोल्हू का बैल, इसमें लोग पानी वानी भरने का काम करते थे, गन्ने वन्ने उसको पीसने का काम करते थे ताकि जूस वगैरह निकाला जा सके। इसके अलावा कुछ लोग अलग अलग चीजें जैसे अनाज को पीसने का काम हो गया, गेहूं का पीसने का काम हो गया, या तिल वगैरह को पीसने का काम हो गया, तेल वेल निकालने का जो काम हो गया, वो सारे काम इसकी मदद से करते थे। यानी कि जो काम आज के टाइम पे हम मोटर से करते हैं, ठीक है, बिजली के मोटर से करते हैं, वही सारे काम पुराने जमाने में क्या होता था, कोल्हू के बैल के साथ करते थे। यानी कि कोल्हू होता था और उसके साथ बैल को बांध दिया जाता था और वो चक, उसके चक्कर काटता रहता था और जो भी काम होता था कुछ पीसने का, तो वो सारे काम हो जाते थे। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए पढ़क्कू अपने मालिक से बोलता है कि भी घंटी तो टुनटुन खूब बजेगी, तुम ना पास आओगे, मगर बूंद भर तेल सांझ तक, सांझ तक यानी कि शाम तक, इवनिंग तक, कि भाई पूरे दिन जो अगर बैल के दिमाग में आ जाए कि भाई मेरा मालिक तो मुझे परेशान कर रहा है, खड़े होकर के बस क्या करें, गर्दन हिलाते रहे। इससे क्या होगा, जो घंटी है वो टुन टुन जो भी इसकी आवाज है खूब बजेगी, लेकिन जो पीसने के लिए दे रखा है, जो तेल निकालने के लिए दे रखा है या जूस बनाने के लिए दे रखा है, वो काम तो हो ही नहीं पाएगा। और शाम तक अगर मान लो तेल भरने, तेल पीसने का है, यानी पुराने जमाने में क्या होता था कि जो तेल वगैरह जो पीसे जाते थे वो मोटर की जगह किससे पीसे जाते थे, वो कोल्हू के बैल से पीसे जाते थे। तो भाई वो अगर शाम तक भी उसमें कोई पीसा ही नहीं जाएगा, यानी कि एक बूंद भी तेल तो नहीं पीस पाओगे, नहीं काम निकल पाओगे पाएगा, ऐसा पढ़क्कू अपने मालिक को बोलता है। तो मालिक कहता है क्या, जरा वो जानते हैं। मालिक थोड़ा हंसा और बोला कि पढ़क्कू जाओ। जो मालिक है, अब ये सारी बातें सुन करके, किसकी बातें, कि जो मालिक है वो पढ़क्कू की सारी बातें सुन करके थोड़ा सा हंसने लग गया। ये जो मालिक है, ये मालिक जब उसने सारी बातें सुनी उसकी, तो सारी बात सुन करके वो हंसने लग गया। और क्या बोलता है, जरा सुनो ध्यान से भाई। कहता है कि मालिक कि मालिक थोड़ा हंसा और बोला कि जाओ पढ़क्कू जाओ, सीखा है यह ज्ञान जहां पर वहीं इसे फैलाओ। यानी ये सारी जो ज्ञान की बातें कर रहे हो, यानी कि पढ़क्कू कैसा इंसान है जो ज्यादा पढ़ता है, और तुमने ये सारी जो चीजें सीख रखी है यानी पढ़ रखी है, जो भी तुम्हारा ज्ञान है, नॉलेज है, इस बात को यहां मत बताओ, कहीं और जाके वहीं जाकर जहां से तुमने सीखा है वहीं जाकर के ये बात फैलाओ, यानी कि दूसरों को अपना ज्ञान दो, यहां देने की जरूरत नहीं है। क्या करो, जहां सीखा है वहीं पर लोगों को अपना ज्ञान दो। ऐसा मालिक क्या करता है, ये जो मालिक है ये कहता है पढ़क्कू को कि ये सारी बातें मुझे मत बताओ, जहां से तुम सीख के आए हो वहीं पे जाकर के ये ज्ञान बांटो, ऐसा बोलता है। यहाँ सभी कुछ ठीक ठाक है, कहता है यहाँ तो सभी कुछ ठीक ठाक है, यह केवल माया है, बैल हमारा नहीं अभी तक मतिंग पढ़ पाया है। और मालिक कहता है कि यहाँ पे तो सब ठीक ठाक है, तुम अपना ज्ञान यहाँ पे मत बांटो, कहीं और जाके बांटो, क्योंकि तुम्हारे ज्ञान की हमें यहाँ जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ सब कुछ ठीक ठाक है। और जो तुम बातें कर रहे हो कि बैल खड़ा होकर के घंटी बजाता रहेगा, मुझे बेवकूफ बनाता रहेगा, ये सब बात गलत है, माया है, ढोंग है, इस तरह से मालिक कहता है। और जो हमारा बैल है अभी तक, यानी कि आज तक की अगर बात करें, हमारे बैल ने कुछ भी सीखा नहीं है, सब मतिंग पढ़ पाया, यानी कि कोई बेवकूफ, कोई जानवर आखिरकार कभी कुछ पढ़ पाया है क्या? तुम तो गजब बात करते हो, ऐसा वो कहता है। यानी ये कहो कि भी ये जो मालिक है पढ़क्कू को बोलता है कि भी जो तुमने ये सारी बातें, ज्ञान की बातें जो मुझे बताई है, ये मेरे किसी काम की नहीं, यहाँ पे सब कुछ ठीक ठाक है, कोई जरूरत नहीं है तुम्हारा ज्ञान की। तुम ऐसा करो, इस ज्ञान को वहीं पे जाके उन लोगों को दो जहां इसकी जरूरत है, जहां तुमने इसे सीखा है। क्योंकि कभी ऐसा सुना है कि कोई बैल के अंदर दिमाग आ जाए? बैल कैसा होता है? मूर्ख होता है, वो पढ़ता लिखता थोड़ी है जो उसके अंदर दिमाग आ जाए और वो सारी बातें समझ पाए। तो ये सारी बातें मालिक के बीच में और पढ़क्कू के बीच में होती है। तो ये छोटी छोटा सा एक पार्ट था जिसके अंदर हमने जाना कि पढ़क्कू की सूझ के बारे में, कि पढ़क्कू पढ़ने में तो बहुत तेज था लेकिन क्या-क्या बातें करता था, वो सारी बातें हमने जाना। और इसे जो लिखा है, यानी कि इस पार्ट को जो लिखा है, उनका नाम भी आपको दे रखा है कि रामधारी सिंह दिनकर ने इस पार्ट को लिखा है आपकी किताब में, ठीक है। तो आज हम लोग क्या करते हैं, इस पार्ट के अंदर यानी कि पढ़क्कू की सूझ का जो पहला भाग है उसमें इसको पढ़ते हैं, समझते हैं सिर्फ। बाकी इसका जो सेकंड पार्ट होगा, सेकंड पार्ट में जाके हम लोग इसके प्रश्नोत्तर को करेंगे। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक करो। और हाँ, मेरे कुछ चैनल हैं, friendspreparation, mister Krishna Shah, Duja art और लर्निंग चैनल, इन सारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye. कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट में लिख करके जरूर पूछना, ठीक है। बाय।